हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं 30 फीट बाई 40 फीट का ये बहुत ही शानदार सा House plan आपको देखने को मिलता है, जो कि इसके बारे में हम फुल डिटेल इस वीडियो में आपको थ्री बनाते हुए आपको सारी चीज़ें हम आपको समझाने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे बेनिफिट क्या होगा, जब भी हम कोई न्यू वीडियो आपके लिए अपलोड करेंगे सबसे पहले नोटिफिकेशन बिल में चला जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम आपको कॉलम क्रिएट करते हैं और सारा डिटेल साथ साथ में समझाते चलते हैं। तो देख सकते हैं काल ये आपका प्लिंथ लेवल होता है, प्लिंथ लेवल से ऊपर आपको 10 फीट हाइट रहेगी कॉलम का। तो चलिए वन बाई वन करके सारा कॉलम को क्रिएट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप कुछ इस तरीके से कॉलम देख सकते हैं। देखिए दोस्तों कॉलम की जो साइज है वो 9 इंच बाई 9 इंच का आपको देखने को मिलता है, ठीक है। और इसके अंदर रेनफोर्समेंट की अगर हम बात करेंगे तो आपको चार रेनफोर्समेंट बारह एम एम का देना है, ठीक है। और इसमें आपको 10 इंच का रेनफोर्समेंट से आपको बीम जो है आपका जो ये कॉलम की जो रेनफोर्समेंट रहेगा तो रिंग बना के प्रॉपर आपको छः छः इंच पे बंद ही कर देना है वो चार सरिया को, और ये कॉलम की कुछ इस तरीके से ढलाई कर देना है। मिनिमम ग्रेड एम ट्वेंटी फाइव रखें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये पूरा फ्रेम बन के रेडी हो गया है। दोस्तों कभी भी घर बनाए तो सबसे पहले कॉलम का काम करवा दें। इससे बेनिफिट क्या होता है, जो आपके घर की सारा लोड होता है वो कॉलम के रास्ते ज़मीन तक ट्रांसफ़र हो जाता है, जिससे आपको फ्यूचर में आपके घर में किसी भी प्रकार की क्रैक की संभावनाएं देखने को नहीं मिलती हैं, ठीक है। तो चलिए अब आउटर को वाल को भी क्रिएट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हम आउटर वाल क्रिएट करते हैं। दोस्तों कभी भी आप घर बनाएं तो कोशिश करें जो बाहर की जो दीवार है वो हमेशा 9 इंच बनाने का, उससे आपको दो फायदा है। ये फर्स्ट फ़ायदा है आपका सेफ्टी पर्पज़ से अच्छा रहेगा। सेकेंड फ़ायदा है आपके घर का जो इंटीरियर वर्क हुआ रहेगा वो ज़्यादा जब बारिश होता है तो उस समय सीलन की वजह से ख़राब ना हो, इसके लिए आपको बेहतर रहेगा, ठीक है। बाकी अगर आपका बजट अच्छा नहीं है तो आप चार इंच की दीवार चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपका जो स्ट्रक्चर है, कॉलम है, उस पर सारा लोड टिका रहेगा, कोई परेशानी की बात नहीं है, ठीक है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमने जो बाहर की दीवारें हैं वो नौ इंच का खड़ा कर दिया, ठीक है। ये देखिए हम जो लेवल का मार्किंग कर रहे हैं इसको बोलते हैं प्लिंथ लेवल, ठीक है। प्लिंथ लेवल बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है किसी भी स्ट्रक्चर के लिए, ठीक है। जैसे अभी आपका घर है, इसमें प्लिंथ लेवल इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक ऐसा लेवल है दोस्तों, इसके देखिए ये लेवल है, ये आपका दो फीट का हाइट है। अगर हम मेजर यहाँ पे कर दें तो देख सकते हैं ये हाइट आपको दो फीट देखने को मिल जाती है। देखिए दो फीट का है। इससे क्या होगा, जो आपके घर का वेस्ट वाटर है, यानी आपका टॉयलेट का, किचन का जो वेस्ट पानी है, वो यहाँ पे आपके घर के बाहर नाला रहेगा, नाले में जाएगा। तो दो फीट हाइट है तो वो इजीली चला जाएगा। अगर ये हाइट कम रहेगा तो आपके घर में वाटर लॉकिंग की समस्या देखने को मिलेगी, जिससे आपको फ्यूचर में बहुत सारी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है।
तो इसलिए आप कभी भी घर बनाएं तो एक लिमिटेड हाइट रखें, ज़्यादा हाइट नहीं करना है। ज़्यादा हाइट करेंगे तो भी परेशानी है। वो परेशानी क्या है कि आपका कास्ट बढ़ जाएगा, ठीक है। आपका घर बनवाएंगे, घर का कास्ट बढ़ जाएगा। और अगर आप कम हाइट रखेंगे तो आपको ये सब सारी पानी का दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो ये सब सारी चीज़ें आपको देख के ही काम करना है। तो देखिए फ्रंट में हमने दो विंडो का भी प्रोविज़न दिया हुआ है, देखिए कुछ इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक मेन डोर लगा देना है। देखिए ये आपका, ये देखिए सॉरी वरांदा रहेगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से, ठीक है। चलिए इन अंदर की जो दीवारें हैं, पार्टीशन वाल है, उसको भी हम क्रिएट कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से पार्टीशन वाल आपको देखने को मिलता है। ये छोटा सा लाइन है, देखिए थोड़ा सा हम आपको ये देखिए दूर से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ इस तरीके से आपको सारा जो बाहर की दीवार, अंदर की दीवारें हैं, पार्टीशन वाल जिसको हम बोलते हैं, उसको भी क्रिएट कर लेना है। डोर विंडो सारी चीज़ें हम आपको वन बाय वन करके सेट करके दिखाएंगे, केवल वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, हम पीछे से चलेंगे दिखाते हुए, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको सारे का सारा फ्रेम देखने को मिल जाता है। देखिए यहाँ पे आपको दो दरवाजे मिलते हैं, ये आपको फर्स्ट बेडरूम, ये आपका सेकंड बेडरूम, दोनों एक साइज का बेडरूम देखने को मिलता है। इस साइड में आपको बेडरूम है, ये किचन है। अगर आपको किचन कहीं और बनाना है तो आप देख सकते हैं ये दोनों बेडरूम का साइज सेम है। तो आप इधर चाहें तो इधर भी बना सकते हैं, इधर चाहे तो इधर भी बना सकते हैं। अगर आप इसको किचन छोटा करेंगे तो आपका हॉल का साइज बड़ा हो जाएगा। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से चाहते हैं, ठीक है। मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ नॉर्मल सा, ठीक है। तो देख सकते हैं ये आपस में इधर कनेक्ट हो गया और ये देख सकते हैं कुछ यहाँ पे इसको मैंने इससे कनेक्ट कर दिया। तो देख सकते हैं यहाँ तक आपका सारी चीज़ें क्लियर हो गया। अभी यही आपका एक टॉयलेट है जो आपके घर के अंदर में है। तो यहाँ पे इस टॉयलेट को हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया है। बचा केवल दो डोर बचा है, तो इसको भी फटाफट कर देते हैं। उसके बाद से हम आपको डायमेंशन डिटेल समझा देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आपको कितना कॉस्ट लगेगा ये भी सारी जानकारियाँ दे देंगे इसी House plan में, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये वाला इससे कनेक्ट हो गया और ये वाला यहाँ पे ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। देखिए अभी पूरा रेडी हो गया है, किस तरीके से इसका सेटअप है देख सकते हैं। देखिए ये आपका वरांदा है, वरांदा से आपका देख सकते हैं ये ड्राइंग रूम, ये ड्राइंग रूम। अगर आप चाहते हैं तो ये देख सकते हैं, ये आप चाहते हैं तो एक यहाँ और सॉरी एक यहाँ, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूँ, ये रुक जाइए, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ये ये देखिए, ये देखिए। अब इससे क्या हुआ कि देखिए ये वरांदा है, वरांदा से आप अपने ड्राइंग रूम में जा सकते हैं, ड्राइंग रूम से इधर आप अपने हॉल में जा सकते हैं। सेम आपको सिमिलर इधर देख सकते हैं, ये आपका वरांदा है, वरांदा से ये ड्राइंग रूम में, और ड्राइंग रूम से अंदर से इधर हॉल, हॉल में आप आ सकते हैं। और एक आपको मेन फ्रंट में मेन डोर दिया गया है जिससे आप अपने हॉल में जा सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा चीज़ होता है, डोर दरवाज़ा देना चाहिए आपके घर की एंट्री के लिए। तो हमने कुछ इस तरीके से आपको एंट्री का सेटअप कर दिया है। पीछे से चलिए वन बाई वन करके सारे का डायमेंशन डिटेल मेजर करते आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद से हम आपको स्क्रीनशॉट लेने का भी ऑप्शन देंगे कि आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो देख सकते हैं चौदह फीट आधा इंच बाई दस फीट का आपको इधर में एक बेडरूम देखने को मिलता है और सेम साइज का बेडरूम आपको इधर भी देखने को मिलता है। तो ये House plan में दो पीछे का दो बेडरूम है, वो काफ़ी बड़ा साइज का है। बहुत सारे लोगों का डिमांड रहता है कि जो आपका बेडरूम का साइज है वो बड़ा चाहिए, तो इसलिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा रखा है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं दस फीट है बाई ये देख सकते हैं बारह फीट का आपको ये वाला बेडरूम देखने को मिलता है। सेम आपको इस साइड में दस बाई बारह फीट का देखने को मिल जाता है। तो देख सकते हैं, सॉरी, ये दस फीट बाई ग्यारह फीट तीन इंच का आपको ये किचन देखने को मिल जाता है। हाल की बात करें तो देख सकते हैं हाल आपको सात फीट आठ इंच बाई आपको ये पूरा फुल लेंथ में आपको हाल को कंसीडर करते हैं यहाँ से लेके, तो देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं सत्रह फीट साढ़े चार इंच के राउंड आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। अगर ये बात करें टॉयलेट की तो देख सकते हैं टॉयलेट आपको पाँच फीट, सॉरी ये देख सकते हैं पाँच फीट तीन इंच है ये वाला एरिया, और ये आपको पाँच फीट सात इंच का आपको टॉयलेट का सेटअप पूरा देखने को मिलता है। और यहाँ पर भी है हाल का ही एरिया है, यहाँ पे आपका सीढ़ी का सेटअप दिया जाएगा, यानी देख सकते हैं इधर से आप चढ़ेंगे इस तरीके से जाकर छत पे आ जाएंगे, ठीक है। वरांदा की अगर बात करें तो देख सकते हैं वरांदा आपको सात फीट आठ इंच का वाइड आपको यानी दस फीट, सात फीट आठ इंच बाई दस फीट का वरांदा देखने को मिलता है। और बात करें ये आपको देख सकते हैं ड्राइंग रूम देख सकते हैं दस फीट बाई, अगर बात करें सॉरी तो देख सकते हैं दस फीट बाई दस फीट का आपको ये आपको इधर में ड्राइंग रूम और सेम साइज का ड्राइंग रूम आपको इस साइड में भी देखने को मिल जाता है। चलिए इसको भी हम कैलकुलेट कर ही देते हैं, पूरा कर दिया तो, तो आप देख सकते हैं दस फीट बाई दस फीट का ये भी आपको ड्राइंग रूम देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर जब हम बात करें ये पूरा ये देख सकते हैं, ठीक है, सोलह से सत्रह लाख रुपए लगेंगे ये House plan को पूरा वन टू ये मतलब ए टू जेड पूरा काम कराने में आपको 16-17 लाख रुपए लगेंगे इस घर को बनाने में। तो चलिए देख सकते हैं इस तरीके से हम पूरा इसको ऐसे कर दिए। अगर आपको ये House plan चाहिए तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, जिससे आपको पूरा डायमेंशन डिटेल दिखाई दे रहा होगा, जिससे आपको फ्यूचर में एक आइडिया लग सके कि आपका अपना घर किस तरीके से डिज़ाइन करवाना है। दोस्तों अगर आपको ये House plan हमसे डिज़ाइन कराना है तो आपको हम ए टू जेड सारा ड्राइंग प्रोवाइड करेंगे, आपको थ्री डी मॉडल प्रोवाइड करेंगे, सारा चीज़ें आपको वन टू जेड मिलेगा हमारी टीम के तरफ से। तो दोस्तों उस, वो हमारा पेड वर्जन है, ठीक है, क्योंकि उसमें हमने पेड इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हमारे पास बहुत सारे लोग काम करते हैं, उनको हमको पेमेंट करना रहता है, ठीक है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हम House plan आपको ये नॉर्मल दिखा दिए। अगर अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे बेनिफिट क्या होगा जब भी हमको न्यू वीडियो आपके लिए अपलोड करेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन बिल में चला जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।